Now let's determine net requirements के नेट रिक्वायरमेंट्स हम कैसे uh, इसके अंदर फाइंड आउट करेंगे कि हर कंपोनेंट के नेट रिक्वायरमेंट क्या है। For example again we will start with A, के ए की रिक्वायरमेंट is eight week के अंदर फिफ्टी यूनिट्स की है। uh, ये हमें चाहिए। uh, क्योंकि ये uh, इसका क्या कहते हैं uh, जो वन वीक का टाइम है, लीड टाइम, तो उसके हिसाब से हमने देखना है कि इसकी Production कब होनी चाहिए। अच्छा, इसके अंदर अब नेट रिक्वायरमेंट के अंदर हमने इन्वेंट्री रिकॉर्ड को भी इनकॉर्पोरेट करना है और उस बेसिस के ऊपर फिर निकलेगा कि कितनी क्वांटिटी हमने करनी। ग्रॉस में तो फिफ्टी हमने शो की है, लेकिन इधर हमारे पास आ, क्योंकि टेन यूनिट्स हम कह रहे हैं कि ऑन हैंड है एस के, तो उसके लिए फिर हमारे पास कितने की रिक्वायरमेंट होगी Production की? फोर्टी की एंड not fifty. Ten हम इन्वेंट्री से यूटिलाइज कर लेंगे। तो हमारे पास एट्थ वीक के अंदर हमें चाहिए कि हम और फोर्टी और ले आएँ तो दैट हमारा टोटल फिफ्टी हो जाए जिसकी एट्थ वीक के अंदर रिक्वायरमेंट थी। तो forty fifty minus ten is forty जो कि हमने Production में लेकर जानी है। क्योंकि एक वीक पहले Production हो जानी चाहिए शुरू, तो वो सेवन्थ वीक के अंदर फोर्टी की Production शुरू होगी, एट्थ वीक में फोर्टी Production से पहुंचेंगे और टेन यूनिट्स इन्वेंट्री से पहुंचेंगे, तो ये मिलकर फिफ्टी बन जाएंगे, जिससे हमारी ए की जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी हो जाएगी। अब इसको फर्दर अगर हम देखें तो बी की जो फिर ग्रॉस रिक्वायरमेंट है, जो पहले हमने देखा था, क्योंकि वो हम फिफ्टी को ही यूज़ कर रहे थे ए को, और दो बीस चाहिए फॉर ईच ए, तो हमने हंड्रेड की ग्रॉस रिक्वायरमेंट निकाली थी। लेकिन अब क्योंकि फोर्टी की Production होगी शुरू ए की और टेन इन्वेंट्री से मिलकर फिफ्टी हो जाएंगे, तो अब हमें बी के एटी चाहिए। आ, ये हमारी ग्रॉस रिक्वायरमेंट है सेवन्थ वीक के अंदर। तो अगर एटी की है और फिफ्टीन यूनिट्स हमारे इन्वेंट्री के अंदर अगर पड़े हुए हैं, जैसे कि इधर मेंशन है सेकंड पॉइंट में कि there are fifteen units in inventory, तो बी के जो नेट रिक्वायरमेंट है वो एटी माइनस फिफ्टीन is sixty seven और सिक्सटी फाइव, जो कि सेवन्थ वीक के अंदर हमारे आ, आ जाने चाहिए। तो सेवन्थ वीक के अंदर अगर ये अवेलेबल हो तो इसकी रिक्वायरमेंट जो लीड टाइम है वो हमारे पास टू वीक्स का है, यानी दो वीक पहले ऑर्डर होगा तो फिर सेवन्थ वीक में पहुंच सकेगा। That means कि फिफ्थ वीक के अंदर अगर ये Production इसकी शुरू हो जाए बी की, तो ये सेवन्थ वीक में सिक्सटी फाइव यूनिट्स पहुंच जाएंगे, इन्वेंट्री से पंद्रह पहुंच जाएंगे, टोटल एटी हो जाएगा, तो ए की Production शुरू हो सकेगी। आ, नाउ अगर इसी को हम देखें तो basically this is called gross to net calculation. जैसे कि ये इसकी बहुत होती है, इम्पोर्टेंस है एमआरपी प्रोसेस के अंदर कि ये इस हम किस तरह इसको हैंडल करते हैं कि ग्रॉस से हमने नेट किस तरह डिटरमिन किया है। आ, ये जो एक्शंस हैं जो अभी मैंने डिस्कस किए हैं, इसको हम डिटेल में आगे नेक्स्ट टू स्लाइड्स के अंदर देखते हैं। अगेन नेट रिक्वायरमेंट्स के लिए हमारे पास स्ट्रक्चर वही है ए के Production का, और इसके अंदर इस बेसिस के ऊपर बी दो चाहिए, सी तीन चाहिए to produce an A and so on. ये हम पहले भी इसको अच्छी तरह डिटेल में कर चुके हैं, तो इसी को आगे लेकर चलते हैं। तो रिकॉर्ड जो है एमआरपी का, जिससे हम एमआरपी के रिकॉर्ड से हम नेट रिक्वायरमेंट निकालते हैं, वो बेसिकली नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर है, and that this is the MRP record. अब ये ज़रूरी नहीं है कि आप कहें कि एक ही तरह का, डिफरेंट कंपनीज ने डिफरेंट टाइप के बनाए होते हैं रिकॉर्ड, जो उसका जो फॉर्मेट है वो डिफरेंट होता है, तो उसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आ, इसके अंदर let's look at this first one is for A item. इसके अंदर जो लो लेवल कोड है वो ज़ीरो है। ऑन हैंड जैसे कहा था कि टेन यूनिट्स हैं और लीड टाइम वन वीक है। इसके बेस पर अब हमने ये सारी जो रोज़ हैं इसको कंप्लीट करना है। ग्रॉस रिक्वायरमेंट एट्थ वीक में फिफ्टी की ज़रूरत है, projected on hand beginning inventory ten है, तो ये टेन थ्रू आउट रहेंगे टिल it reaches eighth week. क्यों? क्योंकि फर्स्ट सेवन वीक्स में इसकी रिक्वायरमेंट बिल्कुल नहीं है। अब इसके अंदर आप देख सकते हैं कि इधर दो रोज़ ऐड की हुई हैं, एक नेट रिक्वायरमेंट की और एक प्लान्ड ऑर्डर रिसीट्स की, to make it more understandable हमारे लिए कि ये हमें क्लियर कट नज़र आए। अब इसके अंदर हमने कहा कि जी नेट रिक्वायरमेंट क्या है, फिफ्टी यूनिट्स की रिक्वायरमेंट थी, टेन इन्वेंट्री में है, तो नेट रिक्वायरमेंट फोर्टी है। प्लान्ड ऑर्डर रिसीट हमने फोर्टी रिसीव करेंगे तो ये हम मीट करेंगे, और उसकी Production कब होनी चाहिए शुरू, सेवन्थ वीक में। अब बी की ग्रॉस रिक्वायरमेंट जो है, क्योंकि वो टू यूज़ हो रहे हैं फॉर ईच ए, तो ये इसमें से डिटरमिन होगी। 40 मल्टीप्लाई बाय 2 इज़ 80। अब ये ग्रॉस रिक्वायरमेंट है और 15 ऑन हैंड पड़े हुए हैं, लीड टाइम 2 वीक्स का है और लेवल जो है वो 1 है इसका। अब 15 अगेन ये सारे 15 टिल सिक्स्थ वीक 15 इन्वेंट्री में ही रहेंगे क्योंकि इन वीक्स में हमारी रिक्वायरमेंट नहीं है। सेवन्थ वीक में हमें रिक्वायरमेंट आती है 80 की, उसमें से इन्वेंट्री से 15 मीट हो जाएंगे तो नेट रिक्वायरमेंट हमारे पास 65 की आएगी। इस 65 को मीट करने के लिए वी नीड 65 यूनिट्स जो कि हम रिसीव करें बी के इन सेवन्थ वीक। वो रिसीव करने के लिए क्योंकि लीड टाइम 2 वीक्स का है तो 2 वीक पहले हमें ये ऑर्डर प्लेस कर देना चाहिए। दैट इज़ कि 65 यूनिट्स का बी का ऑर्डर वीक 5 के अंदर प्लेस हो जाना चाहिए। इसी तरह हमने सी को करना है। सी भी ए से डिटरमिन हो रहा है। सेवन्थ वीक के अंदर 3 यूनिट्स पर ए के लिए चाहिए, 40 थे, 40 मल्टीप्लाई बाय 3 इज़ 120, तो इसकी ग्रॉस रिक्वायरमेंट 120 आ गई। बिगनिंग इन्वेंट्री 20 थी, अगेन ये 20 के 20 यूनिट्स रहेंगे इन्वेंट्री के अंदर टिल सिक्स्थ वीक। सेवन्थ वीक के अंदर हमने नेट निकाला, ये 20 माइनस किए तो 100 यूनिट्स की रिक्वायरमेंट आ गई सी की। इसका एक वीक का लीड टाइम है तो इसकी Production जो है वो एक वीक पहले सिक्स पीरियड के अंदर होनी चाहिए शुरू। आ, इसी बेसिस के ऊपर अगर हम फर्दर देखें तो ये हमारे पास है ई के लिए, ई हमारी सी से और बी से हम इसको डिटरमिन कर रहे हैं। आ, ये लेवल 2 के ऊपर लाई कर रहा है और इसके अंदर 130 यूनिट्स की ग्रॉस रिक्वायरमेंट है बी की, बी के लिए ई चाहिए और 200 हमें सी के लिए चाहिए और 10 यूनिट्स हमारे इन्वेंट्री में पड़े हैं। 2 वीक्स के बेसिकली लीड टाइम है, तो अगेन ये फर्स्ट 4 वीक में ये 10 यूनिट्स ही रहेंगे, ये चेंज नहीं होंगे क्योंकि रिक्वायरमेंट कोई नहीं है। फिफ्थ वीक के अंदर 130 चाहिए, तो इसका मतलब है कि 120 नेट रिक्वायरमेंट है और उसको मीट करने के लिए 120 यूनिट्स हमें मिल जाने चाहिए। 2 वीक्स के लीड टाइम का मतलब है कि थर्ड वीक में ये ऑर्डर रिलीज़ हो जाना चाहिए 120 का। इसी तरह फोर्थ वीक में 200 का रिलीज़ हो जाना चाहिए। Next is F which is derived from C और वो उसके 200 की ग्रॉस रिक्वायरमेंट आ रही है। और इसी तरह इसका क्योंकि 3 वीक्स के लीड टाइम है तो इधर हम देखें तो 195 नेट रिक्वायरमेंट हम मीट करेंगे उसी सूरत में कि थर्ड वीक में इसकी Production शुरू हो जाए और सिक्स्थ वीक में हम इसको रिसीव कर लें। जबकि डी जो है वो थर्ड लेवल पर है, लाई कर रहा है, हमने इसको एडजस्ट किया था और ये एफ और बी से ड्राइव हो रहा है और इसके बेसिस के ऊपर we need to release 380 D की Production in second week and 130 की in fourth week to meet the requirement of F and B की Production शुरू करने के लिए। और इसी तरह जी जो है वो एफ से ड्राइव हो रहा है, सो इसके अंदर 195 की एफ के बेसिस के ऊपर जी के चाहिए 195, और उस बेसिस के ऊपर करें क्योंकि हमारे पास कोई इन्वेंट्री नहीं है तो 195 के अंदर 195 हमें फर्स्ट वीक के अंदर इसका ऑर्डर रिलीज़ करना पड़ेगा, सो that third week में हम इसको रिसीव करें और जो रिक्वायरमेंट है एफ की Production शुरू करने की उसको हम फुलफिल कर लें।